हे वाट्स अप गाईज तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया यानि BGMI गेम के लैग को फिक्स कर सकते हैं अगर आप BGMI के लैग से परिशान हो चुके हैं तो इस वीडियो में बताएगे सेटिंग्स को अपने फोन में अपलाई करिए उसके बाद जो है आपका BGMI के लैग जो है काफी हद तक फिक्स हो जाएगा इस वीडियो को लास तक देखना है जोगी steps में बता रहा हूं उसे follow करना है and settings को apply करना है अपने phone में उसके बाद जो है आपको improvement अपने game में देखने को मिल जाएगा तो सबसे पहले आपको क्या करना है आपको अपने phone में जाना है phone के settings में जाना है and वहाँ पर developer option को enable करना है तो इसके लिए आपको about phone में जाना है and about phone में जाने के बार यहाँ पर अगर आपका sawmy का phone है आपको बिल्ड नमबर पर seven times tap करना है उसके बाद जो है आपका developer option इनेबल हो जाएगा यह होगा additional settings में तो आपको additional settings में जाना है and यहाँ पर आपको नीचे scroll करना है यहाँ पर एक setting होगा game driver preference तो इसमें जाएए and यहाँ पर आपको अपना game देखने को मिल जाएगा यहाँ पर battleground mobile India है इस पर select करिए and यहाँ पर जो है default पर होता है game driver तो आप इसे जो है game driver पर कर दीजे इसके बाद game driver पर करने के बाद आपको back आना है इसके बाद आपको नी settings को apply कर देंगे इसके बाद अगर आप game को खेलेंगे और आपको थोड़ी बहुत improvement देखने को मिल जाएगा इसके लाबा अगर आप और भी improvement चाहते है और आप प्लेश्टोड पर जाईए वहाँ पर सर्च करिए GFX और कोई साभी GFX आप डाउनलोड कर सकते हैं यह वाला ज सेटिंग है सबसे पहले तो आपको आपर BGMI को सलेक्ट कर लेना है सलेक्ट करने कवाद यहाँ पर सबसे पहले सेटिंग है वह है रेजुलिएशन का तो यहाँ पर रेजुलिएशन में आप दीफॉल्ट को हटाके 1280 से नीचे ही रखे अगर आपका फोन मतलब लो-end फोन ह है और आप 1280 से नीचे रखे अगर आपका मीडें या फिर हाई-end फोन है तो आप 1280 पिक्सल पर रख सकते हैं रेजुलिएशन के नीचे आपको यहाँ पर ग्राफिक का उप्शन होगा इसे जो है स्मूथ पर कर लिजे और यहाँ पड़ एफ-प्प्यस का उप्शन होगा इसे जो आप 60fps पर कर लिजे और उसके नीचे होगा anti-alizing तो इसे जो है डिसेवल कर लिजे और इसके बाद जो होगा नीचे rendering quality इसे low कर लेना है और बाग की सारे चीजों को default पर छोड़ना है नीचे scroll करना आपको यहाँ पर होगा आपको color format तो इसे जो है 32 bit पर कर देना है जो है उसके बाद जो आपको नीचे जाना है इंहाँ पर ओगा graphics API तो आपको इसे जो है OpenGL पर कर देना है गयाना है पर सेytt्भर को zero करना है उसके बाद एकसेप्ट करना है उसके बाद जो है ne अहाँ पर देखिए कि आपका जो गेम है उसके बाद यह जो काफिखने को मिल ज कर सकते हैं तो ओको फोड़ी वीडियो पसंद आओगा पसंद आइन पीजिसे लाइक करें और ऐसे और ने चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं तो उनने वारे आने वाले वीडियो की निर्विकेसन दोची मुझें